हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज मैं बना रही हूँ परवल की सब्ज़ी बहुत ही कम तेल में। तो आइए देख लेते हैं कैसे ये बनता है। तो सबसे पहले परवल को अच्छी तरह से धोकर साफ़ कर लीजिए, फिर इसके छिलके इस तरीके से निकाल लीजिए घिसकर और दोनों साइड से इसे काट लीजिए। फिर आप इसे बीच से इस तरीके से काट लीजिए। अच्छी तरह से फिर से एक बार धोकर साफ़ कर लीजिए। एक छन्नी में इसका पानी निकाल लीजिए। फिर आप एक कटोरी में इसे डालिए। अब आप इसमें डाल दीजिए आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा नमक और आधा चम्मच हल्दी, एक चुटकी खाने वाला सोडा और इसे इस तरीके से मिला लीजिए। फिर आप इसे ढककर आधे घंटे के लिए रख दीजिए, जिससे कि इसमें से पानी निकल आए। तो आधे घंटे के बाद देख सकते इसमें पानी निकल चुका है। अब हम एक कढ़ाई को गर्म करेंगे, एक चम्मच सरसों का तेल डालेंगे, एक चम्मच जीरा और सूखी लाल मिर्च एक तोड़कर डाल देंगे। जीरा पकने के बाद अब आप इसमें एक कटोरी कटा हुआ प्याज डाल दीजिए और इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए। एक दो मिनट के बाद आप इसमें दो इंच का अदरक छीलकर कद्दूकस करके इसमें डाल दीजिए। अब इसे मिलाने के बाद हरी मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार दे सकते हैं। मैं यहाँ पर तीन चार हरी मिर्च डाली हूँ। अब थोड़ा सा हल्दी डाली हूँ क्योंकि मैं हल्दी पहले भी दे चुकी हूँ, इसलिए इसमें जितना प्याज है उसी के हिसाब से मैं हल्दी थोड़ा सा डाली हूँ। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा डाल दीजिए और थोड़ा सा गरम मसाला डाल दीजिए। आधे चम्मच से कम मैं डाली हूँ गरम मसाला और आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा धनिया पाउडर डाल दीजिए और इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए। इन सभी को लो फ्लेम पर पकाना है। अब आप इसमें परवल डाल दीजिए और इसे अच्छी तरह से मिलाइए। मिलाने टाइम अभी आप मीडियम फ्लेम पर इसे मिला सकते हैं। फिर आप इसे लो फ्लेम पर करके ढककर पकने दीजिए एक से दो मिनट तक। फिर से आप एक बार मिलाइए। अब आप इसमें इस कटोरी से मैं पानी ली हूँ तो थोड़ा थोड़ा करके डालिए और इसे अच्छी तरह से मिलाइए। अब बचा हुआ पानी भी मैं इसमें डाल दूँगी। तो मैं इस कटोरी से एक कटोरी पानी डाली हूँ, ज़्यादा नहीं डालना है और लो फ्लेम पर इसको पकाना है। परवल थोड़ा हार्ड होता है, भिंडी सॉफ्ट था इसलिए मैं उसमें पानी नहीं डाली थी।
और परवल हार्ड होता है तो इसमें पानी थोड़ा सा देना ज़रूरी था। तो मैं यहाँ पर पानी डालकर इसे अच्छी तरह से लो फ्लेम पर ढककर पकाई हूँ। बीच बीच में इसे आप चलाते रहिएगा, नहीं तो जल जाएगा। तो अच्छी तरह से ये पक गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़े चम्मच टमाटो का सॉस और गोल मिर्च का पाउडर। फिर आप इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए। तो परवल की टेस्टी सब्ज़ी तैयार है, बहुत ही कम तेल में। तो एक बार आप ज़रूर बनाकर खाइए।